मुझे मौका मिला यहां हमारे प्रदान मंतरी के घर पे आने का और इनसे बाचीत करने का तो मैं कोई पॉलिटिकल क्वेस्टिन नहीं लाया हूँ मुझे जानना है कि as a person, as a human being, एक इनसान के नाते हमारे प्रदान मंतरी हैं वो कैसे हैं? क्या खाते हैं, क्या बाचीत, मतलब उनकी पूरी दिन में जो सब चीजे होती हैं, मतलब पॉलिटिक को छोड़के, उसके बार में मैं उनसे जानना चाहूंगा, तो सबसे पहले, सर, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने मौका दिया है, आपसे बा पॉलिटिकल बाते करने के लिए इच्छा जताई हैं, मैंने जानता हूँ, दर्शकों को केतनी रोची होगी, लेकिन जरूर मैं खुलकर के बाते बताना पसंद करूंगा, बहुत-बहुत लोग बहुत कुछ जानना चाहेंगे आपके बारे में, क्योंकि आपके परसनल मतल को कोई क्वेस्टन पूछना चाहेंगी, तो क्या पूछना चाहेंगी? तो कमाल का सवाल उसने पूछा कि क्या हमारे प्रदान मंतरी आम खाते हैं? यह उसका क्वेस्टन है कि आम खाते हैं, और अगर खाते हैं तो क्या काटके खाते हैं या ऐसे गुटली के साथ खाते हैं लेकिन कभी खेतों में चले जाते थे चोड़ी करता है तो पकी हुई आम थे वो खाना में ज्रणा पसंद था यहença है यहंने उतारे लेके बाद पकाया उओँ नहीं नेचरल कोर्स में पकाव हुआ और फुरा का पुरा अजब तब तो हाइजनिक की है कोई समझ भी नहीं थी कि धोना चाहिए डिकना करना कुछ नहीं समझते थे इसा ही अपना कर लेते थे लेकिन बात में जिसे जे बड़े तो कई वराइटियों के विशे में जाने लगे आम जोनों मुझे कंट्रोल करना पड़ता है अश्य अभी फिलहाल में मुझे सोचना पड़ता है कि इतना खाऊ या ना खाऊ नरण जी मैं आप से ये पूछना चाहूंगा कि आपने कभी सोचा था कि आप प्रधान-मंत्री बनेंगे कभी आपने सोचा था और सोचा था तो कौन सी उमर में आपने सोचा था कि मैं इस देश को चलाना चाहूंगा कभी ऐसा विशाद नहीं आया और सामाने लोगों के मन में बात गले नहीं उतरती है शायद जो बन जाते हों सब के जीवन में ऐसा होगा मैंने ही मानता हूं कि हैने कोई एक तिम फैमिली ही उसी प्रकार से बैग्राउंड बाली हो और किसी के मन में इच्छा जगती हो तो बहुत स्वाभा भी खेर परना मेरा जो फैमिली बैग्राउंड है उसमें तो आगर म में बेटे को वहां नोकरिक में गई कि उससे जादा हमने तो कुछ सोचा नहीं सा गाउं के बार को देखा नहीं सा यह तो यक्षी यात्रा चल पड़ी और देश में यह लेता चला गया तो अपने आपी बनते चले गए सब जिम्मेवारी आती गई बहुत ही मतलब नाचु कि अधिती का तौर करें उसमें यह सब बढ़ता ही नहीं जी मुझे भी आफिर हो रहा है कि देश में इतना प्यार कैसे करता है और इतना सारा क्यों मुझे देता रहता है यहां तक मैंने पड़ा है आप सन्यासी बनना चाहते थे या आप सोल्जर या आर्मी में जाना चाह करता था तो बड़े-बड़े लोगों के जीवन पढ़ना यह शौक रहता था कभी फोज वाले उनिफॉर्म में निकलते था तो मैं जबना देखता था कभी बच्चे की तरह खड़े होकर के सैल्यूर कर देता था मन करता था कुझे इतने में 1962 का वार हो गया तो हमारी हां स दूर एक महसान स्टेशन है मेरे गाउं से तो वहां स्टेशन पर है सब लोग जो फोज के लोग ट्रेनों में जाते थे उनका पड़ा सतकार करते थे चाहे और तो मैं भी चला जाता था तो जाकर के मैं भी वह तो मुझे बड़ा मजा आता था तो मन पर हो गया कहा यह हमें सोलता था इतने में एक बार मैंने कहीं पड़ा कि गुजरात में कोई सैनिक स्कूल है उसमें आप दाखिल हो सकते हैं तो हमने अपना रहे उस समय साथ एक रुपया दू रुपया से उसका सारा जानकारी अमंगवाते थे अब हमें तो अंग्रेजी आती नहीं थी तो ह अभी बड़ी वेक्ती से मिलने से कभी संकोची नहीं होता था आज़े फिर चला गया में भार रहा है यह बत सही है कि भीतर मन में था तो मैराम क्रिशन में चला गया एक स्वामी आत्मस्थान अंजी हुआ करते थे अभी उनका करीब हंड्रेड यर उमर में अभी है तो वह बहुत मुझे प्यार करते थे समझाते थे जिनगी क्या है डिकना क्या है रामकृष्ण भीशन आश्रम में कुछ समय रखते थे मुझे विवेकान जी जिस कमड़े में रहते थे उसमें मुझे घंटों तक बैठने के लिए मुका देते थे तो यह सारे नए-णव होने लगे मालाई की दुनिया में चल पड़ा बहुत कुछ भटका बहुत कोई घुमा दुनिया देखी और यह सब 18-20 साल-22 साल की उमर में ही करता रहा मैं लेकिन कुछ confusion भी था कुछ इरादे भी थे कोई guidance भी नहीं मिल रहा था लेकिन मन में सवाल खुद पैदा करता था जब आप खुद दूंगता रहता था ऐसे भटकता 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 है आपकी लाइफ को मैं अभी आपकी बात मैं सुन रहा हूं तो मुझे लगता अगर आप प्रदानमंत्री नहीं होते होते तो जिस हिसाब से आप बता रहे हो तो सन्यासी ज़ादा लगते थे अगर आप वैसे मैं क्या बनता ये कहना अभी कठिन लग रहा है क्योंकि जो सोचा नहीं वो बन गया वो तो हमेशा होता है मेरे साथ भी मैं भी आपको अगर एक इसा सुनाओंगा तो मेरे साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ है मैं क्या बनने वाला था मैं एक मार्शल आट का टी ऌर मतलब क्योंकि देखिये सबको गुछा आता है आउब आपको भी गुछा अगर आता भी है तो उस गुसे में आप क्या करते हो गुसा निकालने के लिए किस पे निकालते हैं और कैसे निकालते हैं कि मुझे गुस्जा नहीं आता है तो बहुत लोग को surprise होता है। अपको गुस्जा नहीं आता है। ह imperfect। इसलिए ये कहना कि राजी, नाराजी, गुस्सा मनुष्य के स्वभाव के हिस्से हैं, जिन्दगी उसके बिना हो नहीं, हर प्रकार की चीजे हर के अंदर होती हैं, लेकिन जो मेरा 18-22 साल की जिन्दगी का जो एक बड़ा त्नपका था, वहां जो मेरी ट्रेनिंग हुई उसम करता था, कि आप आपके जीवन स्वभाव में इस्वन ने सब दिया है, अब आपको टाय करना है कि जो अच्छी चीज है, उसको बल देते हुए कैसे बढ़ना, तो फिर ये चीजे हैं जो नेगेटिविटी नाती है, वो रुकती है, मैं कह सकता हूं, कि मैं इतने लंबे सम समय तक मुख्य मत लिए रहा, इतने समय तक प्रधान मत लिए रहा, लेकिन चपरासी से लेकर के प्रिंसिबर सकेरिटरी तक, मुझे कभी घुसा व्यक्त करने का अफसर नहीं आया है, कभी नहीं आया, लेकि मैं आपको बता हूं, बाहर जो आपकी छवी है, वो एक बहुत प्रिंसिप्लीन हूं, लेकिन मैं किसी को नीचा दिखा करके, अफ़ानीद करके काम नहीं निकरता, मैं उसको प्रेजित करता हूं, कभी कोई चीज है, यह खुद हेल्पिंग हैंड के रूप में खड़ा हो जाता हूं, मानीजे कोई ड्राप लेकर का आया, तो एक तो दरी स्ञाइब आपको क्या लगता हैं, यह कर दो कैसा होगा, तो क्या होता मेरी दस मीट पहली इंविश्च भो जाती है, लेकिन वो मुझे समझ पाता है, तो अगली बार जो आता है, तो मुझे मेरा शर्माह नहीं जाता हूं, मेरी कलपना के अनुसार चीज़ लेकर किया जात जले जाते हैं तो मेरे पास कुछ बेटा ही नहीं है तो मतलब आपको गुसा इतना गुसा नहीं आता है अंदर तो होता होगा मैं व्यक्त तो करने से अपने आपको बहुत रोक रोक लेते हैं होता क्या है जी कभी माननों मिटिंग मैं आपने गुसा कर दिया गुसा कर दिया तो मिटिंग का एजन्ड आप अगरे सब छूट जाता है हरें के मन पर वो दो तीन मिनिट की समय रहता है वही चाया रहता है वह बहुत नुक्षान करता है जैसे मुझे गुछसा आता है तो मैं आपको बता हूं गुछसा एक निकालना बहुत अच्छी बात है मैं चोटा मु अपना गुसा निकाल लेता हूं और फिर थक आरके बस या कभी समंदर किनारे चला जाता हूं और जोर से चीकता हूं कोई भी नहीं होता है ने इसके लिए कारक्ट रहेगा है अच्छा मन की स्थित्व के लिए ओके इत तो होता है चेहरे पर बाड़ी पे गुसा होना और ले वक्त होना, दूसरा होता है आपके emotions को मैं अपने अंदर एक चीजच डेवलब की थे ऐसी कोई घटना है जो मुझे पसंद नहीं आई है और मेरा मन करता है कैसा क्यों हुआ कभी और मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ कभी होता थे मैंने ऐसा क्यों किया मुझे ऐसा नहीं करना और कभी ego भीच में आता है तो में व्यक्त भी नहीं करता हूं मैं सुरी मेरे से गलती हो गई मनुश्य हैं मैं क्या करता था अकेला कागेज लेकर के बैठता था उस सारी घटना का वर्णन लिखता था कैसे हुआ क्या हुआ मैंने क्या किया क्यों किया खुदी और उसमें जश्टिभाय करने की कोशिश नहीं करता था फिर उसको मैं फार करके फाच लगें पढ़ता भी नहीं था दूबारा फिर भी मेरा मन सानली होता था पूरी कथा दुबारा लिखता था तीन पेज चार पेज पांट पेज उसमें उस सारी घटना करम को जिवनत कर देता था इससे क्या होता था कि वो चीजह मेरी जो इमोस् कि दर्मियान जो पहले मुझे सच लगता तक मैं सच हूं दो तीन पर लिखते के लिखता है नहीं यह गलत था यह इंडिफाई कर लेता हूँ उसमें तो मतलब यह आपका तरीका है हाँ यह अब वो नहीं रहा इतना समय नहीं है यानि मैंने अपने आपको ट्रेंड उस प्रकार से किया था इतना बड़ा आपका घर है जैसे मैं अपने घर पे अपनी मां के साथ रहता हूं आपका मन करता है साथ आपकी मां आपके भाई आपके सारे जितने भी रिष्ट्यार हैं आपके सा घर पे रहे हैं पहला है कि अगर मैं पीम बनकर के घर से निकला होता तो तो स्वाभाविकरेत से मेरा मन रहता था कि बहुत जिंद्गी की बहुत छोटी आईू मैं सब को छोड़ चुका हूं बहुत छोटी आईू मैं बहुत छोटी आईू मैं छोड़ दिया उसके करण वो जिंद्गी ऐसी थी जो टोटली डिटेच बन गई है और इसलिए जिसको कहें लगाओ मोह माया कि मेरी वो जो जिंद्गी में जो घर छोड़कर के निकल गया था वो जो ट्रेनिंग हुई वो उस प्रकार के हुई है और उसके कारण एक अवस्ता के बाद छोड़ना है तो मुश्किल जाता है उस समय जब छोड़ा तब तकलिफ होई होगी लेकि अब जिंद्गी वो बन गई है लेकिन फिर भी कभी मा को बुला लिया था मैंने कुछ दिनों के साथ बिताय था मैंने पर पिर भी जैसे मेरी मा मुझे घड़ा धार एक तो मेरे पिसे क्यों कि समय ख़राब करते ही और मैं यह क्या करूगी तुमारे साह «थ रहंचे नहीं जाते हूंые अपने पुराने गाउं के जोलोग हैं को यामिन नerson tenynा आते तो बाते होती है अपनी बाते होती तुमारे स कि साथ में खाना खा लेता था फिर भी यह भी पेइन होता था कि मैं रात को बारा बजाता हूं तो मा को दूख हो रहा है कि का कर रहा है मुझे अभी भी याद है میں आपसे जब पहली बार मिला तुम्राओANE आपसे पहली बार मिला था जब आप दो उस वक्त एक या दो मतलब मैंने आपको एक दो चुट्कुले सुनाए थे और आपने भी मुझे एक चुट्कुला सुनाए था तो मैं यह जानना चाहता हूँ कि आपका हुमर अप प्रधान मंतरी बनने के बाद इंटैक्ट है मेरे मेरे परिवार में मेरी एक विशन स्था है क्यों मैंने जैसे आपको बता आपकी छवी बहुत स्ट्रिक्ट है मैंने आपके साथ में जो काम करते हैं कई लोगों से ऐसे बात चीत करते हैं वो बात यार बड़ा काम करवाते हैं तो वो जो एक बोट स्ट्रिक्ट अड्मिस्ट्रेटर एक स्ट्रिक्ट हेड्मास्टर ऐसा लगता है मैंनला हात में छड़ी होगी उटके तो अभी भी आपका हुमल एक बात है यह जो चबी बनाई यह वह सही नहीं है और कोई यह कहता है कि मैं काम करवाता हूं शायद वह सही रूप में अनालिसिस नहीं कर रहा है को यह कहें कहां काम बहुत करना पड़ता है उस पर सचाई है लेकिन मैं किसी को दबाव नहीं करता हूं लेकिन वह जब खुद मुझ को देखते हैं पहले जह से आफिस से आम तोर पर प्रदान मंतरी छे साथ पर जी निकल जाते थे दो पर मैं भी एक दो घंटे वो आफिस मे क्लट काम कर रहा है तो एप प्रकार से तीम का स् Zelda अब टेवलप करते हैं तो एक परकार शो कि इना अबक Ambit कर रहा है और वो मैं खुद काम करता रहता हूं, उसके कारणा होता है। स्ट्रीक ने डिसिप्लिन थोपने से नहीं आती है, क्योंकि मैं जिन्दगी मैंने Human Resource Development में ही अपनी जिन्दगी खापाई है। आप लोगों को जूट बोलके रहें कि इंप्रेश भी नहीं कर सकते हो लंबे अर्से तक है। वो सब देखते हैं आपको कि या बात ऐसी करते हो, करते हैं तो आप जैसे हैं वैसे रहो और उनसे काम करिए। मैं काम के समय काम में रहता हूं। इसलिए धरूदर की बाते समय खराब नहीं करता हूं। दूसरा मानी जिए मैं मीटिंग कर रहा हूं। और कोई मोबाइल फोन अपना समय बिगाड रहा है। तो मैं फिर उनकी दर जाए। अच्छा बताईए अभी मैं जो विचार कह रहा था क्या हुआ। तो उनका ध्यान नहीं था। तो उनको लगता है था मोबाइल फोन में मैं च्टर देख रहा हूं। तो तब से मेरी मिटिंग में समय लोग समचिए कि मोबाइल फोन नहीं जाना जाए। तो यह मैंने डिस्प्रीन खुद के जीवन में लाया। तो सामने वाले को लगता है क्या रही है। टोटली मेरे लिए डेडिकेटर टाइम था। इन चीजों का प्रभाव प्यादा होता है। जहां तक हुमर का सवार है। मेरे परिवार में हमेशा एक अलपना थी। कभी पिता जी राजी नाराजी हुए हो, कभी छोटी मोटी हो। तो हमेशा मैं पूरे महल को एक आदी मिनिट में हख़का कर देता था। यह मेरा एक सोभाव था। आज भी मुझे करना का मजा आता है। शब्दों से खेलना वगरे। पर अब क्या हो गया है। हर चीच के अलग अर्थ निकाले जाते है। आधा दूरबाद के उठा करके उचाल दिया जाता है। तो अब डर लगता है। कहीं कहीं जाकर के इरादा वो नहीं होता है। हशी, मजा, कहावत सब होना चाहिए। लेकिन अब दूर्प्योग हो जाता है तो धर लगता है। आज ये सोशल मीडिया के वज़े से लोग कोई भी शब्द कोई बी उल्टा सीधा करते है। सोशल मीडिया के बज़े टी आर्पी वाले। परेशानी टी आर्पी वाले करते हैं। तो आप जर अपना हीूमर को बचा के रखते हूं। लेकिन आपने दोस्तों के साहत आपके जो दूस्तों के साहत है। हाँ, वो तो आज़ी चलता है। मेरी कैविडेट बिटिक का भी गोता है। काम सेमें सट पर्लामें घया था। मैं शगर पार्लामेंट गया था। और गुलाम नभी आजाद और मैं बड़े दोस्तान अंदाज में गप्पे मार रहे थे पर हम बाहर निकलते हैं तो मेडिया वालों ने पूछा आप लोग इस तो तो बहुत आप लोग सोथे हो ऐसा नहीं है शायद एक फैमिली के रुप में हम लोग जीतने जुड़े हुए हैं सभी दल के लोग वो शायद बाहर कल्पना ने कर सकते हैं आपको हरानी होगी और बसे मैं जी बोलूँगा तो चुना में मेरा नुक्षान भी हो सकता है लेकिन ये ममतादी दीए है साल में आज भी मुझे एक दो कुरते भी खुद सिलेक करने जाती है में एक दो कुरते भेती है अच्छा, इस विए बगार्णा से निटी नम जी तो आज वाज जाल में तीन चार बार कोई बंगाली नहीं मिठाई होगी तो सपेशली धाका से मुझे बेदिते हैं स्पेशली बड़ा आगरा करके हैं तो बंता दीदी को पता चला हूं तो वो भी साल में एक दो बार मेरे लिए कुछ नो कुछ बैंगाले मिठाई जुरू बेच देती है मुदी जी मैं आपसे एक बात जानना चाहूंगा मैंने ये सुना है जब मैं पिछले साल मैंने ये सुना था कि जब आप गुजरात से गुजरात के सीम से आप निकल के आप प्राइम मिनिस्टर जब बने थे तो आपकी जो जमा पूंजी थी आपके बैंक में करीवन 21 लाख थे और वह 21 लाख अपने अपने स्टाफ की बच्चियों के नाम पर एफडी या उनको भांट दिये थे तो आज मैं जाना चाहूंगा आप नहीं भी जवाब दे सकते हैं आज आपका बैंक बैलेंस कितना है इतना ये आदिये दूरी बात है अच्छा आदिये दूरी इसलि जाना शुरू हो गया आपकी बैंक अकांट ने उसके पहले नहीं था अच्छा हाँ एक बच्पन में निकाला था तो वह बड़ी लंबी का था है मेरी स्कूल में मेरे गाउं में कि देना बैंक का ब्रांच खुला तो स्कूल के अंदर वो देना बैंक के लोग आये थे उन् चाहर देना तो मैने बैंक में जमा करना आपके नाम से पैसा जमा होगा। हमने भी बैंक आचांट उसमें खुला दिया कि अब हमारे गुलक में कुछ आया ही नियुक्त आने वाला को था ही नहीं तो क्या आएगा कः हम तो गभी पैसा जमा नहीं करा आए आप गाउं बना रहा और उनको कहीं पता चला बाद में कि मैं अब पोलिटिक्स में हूं तो बैंक वाले मेरे पास आए तो बैंक वाले मेरे पास आए तो जो वेतन मिलता है वाना शुरू हो गया तब बैंक अजन कुल गया है मैंने तो कभी वह देखा नहीं है रहा स्टाफ देखता था जब मैं निकला वहां से तो मैंने अपसरों को बुलाया तो मैंने तो अन्हों नहों ने कहां भई ऐसा मत की जैंग है अ तो खेर अफसर लोग मेरी इजयत करते थे ज्यादा बाहस ने कि चले गए शाम को एक सिंगियर अफसर को लेकर गया है मिलने के लिए फिर उन सब ने तीन तीन लोग थे यह समझाएं कि बुझे बुझे कम दीजी ठीक है आपको जरूरत नहीं पढ़े लिगे आपके पर इतन और बाद में मुलें कोई नहीं देगा आपको तो हमारी प्रात्ना है कि वेसा मत कीजिए तो मना गया क्या करें ठीक आपकी इच्छा है तो कुछ हिस्सा दीजिए तो उसमें से मैंने फिर 21 लाख रुपिया दिया अच्छा उसमें से मेरे अपने जेव से दे दिया और मैंन उनको यह स्विक्षा दिख्षा के लिए खाच करना है अभी वो फाउंडेशन साथ बनाये हुआ है गुजात सरकार ने और उसमें से मदद कर भी रहे हैं फिर वहां मुझे सरकार के तरफ से कि अमेले को एक प्लॉट मिलता है पैसो से मिलता है लेकिन कम पैसो मिला तो मैंने पार्टी को कहा है यह ले लो आप आपको दे दे राचा तो मुझे कुछ यह नहीं तो मेरी वह प्रक्ट्रिया चल नहीं थी फिर पता चला कि वह मामला तो कहीं सुप्रिम गौर्ड में लटका पड़ा है शायद वह जमीन किसे को दे नहीं सकते इस पकार का कुछ भाय मुझे मुझे मालूम नहीं क्योंकि मैं इस ती जो में रूची नहीं लेता लेकिन जब अब आपने प्लॉट दे दिया आपने पैसे दे दिया तो आप क्योंकि मैं आपको अगर आप इजास दे तो मैं एक छोटा चुटकुला सुनाना चाहता हूं जी जी एक गुजरादी आदमी था बुज़र्ग आदमी था वो मर रह था तो वो कहता है मेरी गुजरादी तर फ्रिक से देटीक झाशा मेरी दीकरी कहा चे डेडी हूँ यहाँ जूर्ग मैरी बीवी कआ है मैं भी यहाँ हूँ आप तीने को जत्यों यह तो दुखान पर कौन है तो सारे कि सारे इ tube ही आ गय हो तो मेरे दुकान ते कोन है मैं मानने को थयार नहीं कि क्こう कि मैंने देखा ह जो होते हैं वो अपने पैसों को बहुत सभी संबाल के रखते हैं वो अपने पैसों से दूर नहीं रहे दो यह बहुत बड़ी है अब यह चुटकुला चलता है कि एक बार प्रिप्रम प्रोट रेल्वे ट्रेन में तो उपरी बर्थ पे कोई पैसेंजर सोया हुआ था उसने जगा स्टेशन आया तो उसने खीड की में आवाड लगए कि बाहर किसी को पूछा कि कौन सा स्टेशन आया तो उसने का चारा आना दोगे तो जवाब दूगा तो पर जवाब की ज़रूर नहीं अम्दाबद होगा सबढ़िया मैं बिल्कुल तो यह बिल्कुल बात सही है और और एक बता बताता हूं यह किसी के आलोचना करने लिए नहीं है लेकिन कोई भी आर्थ निकाल सकता है और यह सत्य गटना में से बना हुआ चुटकुला है बहुत साल पहले वैसे मेरी जिनगी ऐसी थी यह हापस्लीव का कुर्टा और पैजामा जूते और थेला यही सही मैं रेल्वे में भटकता रहता था और डाड़ी रहती थी तो मैं पूने स्टेशन पे उत्रा और मेरे ज़्यादा सामान तो था नहीं मेरा एक वो जोला थे ह गखार साहन तो मैं पैदल चला जा रहा थाम ज़िजिए पुने मैं पुने मैं आरसेस दफ्तर में जाना था मैं तो मैं पैदलो जाना थार तो नहीं है तो एक सही झांगत थिरे टिरे थिरे खात चलता दे है फिर करीब 100-200 मेटर गया होगा और तो दोतीटा ईसने ले अग मैं जब जब भई आपकी ऑटलिशेप खरावे क्या प्रोब्लम है अपका। तो है तो सो किश आप नहीं मेठ होगिया। मैं जब जब का क्यों मै तुम तो तादल जा रहा हूँ। तो बले आप समाजवादी हैं। मैं जब नहीं मैं तुम्दवादी हूँ। तो मैंने क्यों समाजवादी क्यों? यह बोले हमेरे पुने के समाजवादी जो लोग है वो स्टेशन में पब्लिक के साम में आटोरिक्षान नहीं बैठते हैं दूर जाके गुप चुप बैठ जाते हैं क्यासा क्यों? लोगों के इंप्रेशन रहे के वो महनत करते हैं साथगी वाले हैं तो बोले मुझे भी लगाए शाइज आप समाजवादी है तो औरो के तरह आपकी थोड़े देर के बाद बैठ जाओगे तो बोले इजनी मैं चल रहा था तो जब उसने मुझे पर जब समाज कि इन का चिराग मिल जाए और जिन कहें कि आपके तीन विशिज हैं तो वह आपके तीन विशिज क्या होंगे? देखे आलाव दिन चिराग मुझे मिल जाए और सचमिन में उसके पर ताकत होगी तो मैं उसे कहूंगा कि तुम जितने भी ये समाज सास्त्री है या जो तो मांग में भर दो कि भावी पीडी को ये अलाव दिन चिराग माली कथा सुनाना बन करें कि ऐसा कोई अलाव दिन होता है और वो इशा इच्छा पूरी करता है मैंना का उसको महनत करना शिखाओ मैं कभी एक्सपेक्ट नी कर था आप ये जवाब दो ये लगाए आपको ये मिल जाए बैठे बैठे मिल जाए तो ये जो आपने जो किया हुआ है ये जो कहा हुआ है बिलकुल सही कहा हुआ हुआ है ये मुल्त है बार से आयो हुआ चिंतन है जी मैं रिसर्ट नहीं किया है हमारे हम मुल्त चिंत ऐसे नहीं है मुल्त हमारिया परिश्रम का है जी हम जब यह सब कुछ खतम हो जाएगा मतलब आप पॉलिटिक से सन्यास ले लेंगे तो आपके आगे जाके आपने क्या करने एक बड़ा इंट्रस्टिन चीज बताता हूं अपर हम दोगों की एक मिटिंग थी इनर सरकल की अटल जी थे अडवान जी थे राजमाताश इंद्या ज तो बाते चलिए कुसमस ऐसे इक अभीटिंग शिरू हना बागी था तो जे गप चल पड़े कि बाद क्या करेंगे तो सबने कुछों की अपना बताया प्रमोध माजन इसको बड़ा लोगों को खुरुत फुरुतिर के निकालते थे अचा प्रमोध जी की व्यक्तित्व की जीवन बड़ा विवित्ताओं से भरा था अने प्रकार की एक्टिविटी से वापने आपको जोड़े रखते थे मुझे पूछा मेरे लिए प्रमोध मेरी जिन्दगी है और इसलिए मुझे कल्पना ही नहीं होती है कि मैरे इसमेरे समय बिताने की कुछ करना पड़े मुझे अपने आपको एंगेज रखने के लिए कुछ करना पड़ेगा और इसलिए मैं कभी नहीं मेरे मन में विचाराया और नहीं मैं सोचता हूं और मुझे पक्का लगता है चारी कान-कान और जीवन का पल-पल किसे ना किसी मेशन में ही कप हूँगा ये आपने सोचा मेरे पार इसलिए कुछ मुझे पर कोशल ये नहीं है मैं जिस हिसाब से आप बताते हो कि मुझे लगता है आप जिन्दगी में मिलब जब सी एम से यहां जब पी एम बने थे तो तो मैं ये जाना जाओंगा कि सबसे वैल्यूबल चीज आप क्या लेके आये थे यहां इस घर के अंदर इस घर के अंदर सबसे वैल्यूबल चीज आपकी क्या रही थी अगर मैं वैसे यह पूरी बादचित आपने पहले मिले कांग भी मैं तो कोई राजनेती की चरदा करना नहीं चाहिए लेकिन कुछ मात्रा में मैं कह सकता हूं कि प्रधानमंत्री बनते समय है शायद और प्रधानमंत्रियों को यह बेनिफिट नहीं मिला है जो मुझे मिला है देश में इतने प्रधानमंत्री हो गए इतने प्रधानमंत्रियों को यह बेनिफिट नहीं मिला है जो मुझे मिला है वो यह है कि मैं लंबे अर्षे तक मुख मुख्यमंत्री रहके आया हूं और मैं गुजनात का लोंगे सरवींद चिफ मिनिस्टर था कि चिफ मिनिस्टर होने के नाते आपको बारी कियों से जूड़ना पड़ता है आपको इस्व आपके सामने सीधे आते हैं सॉलिशन आपको सीधा करना पड़ता है यह तजुर्वा शायद मेरे पहरे के किसी प्रधान मुद्र को कितना सद्वाग्य नहीं मिला देव गड़ा साप मुख्यमंत्री रहे थे लेकिन बहुत अल्पकाल के लिए मैं बहुत नंबा रहा हूं मैं सबता हूं कि इसने मुझे देश की सेवा करने के लिए बहुत बड़ी संबल दिया बहुत बड़ी ताकत दी है यह मैं अपना मान सब्सक्राइब नहीं कि वहां से में लेकर जाया यह जो देश के कामा अरहा है आप जैसे मैं जानता हूँ, जैसे मैं आपके स्टाफ मेंबर से भी बात कर रहा था, आप तीन या चार साड़े तीन गंटे ही सोते हैं, तो साथ गंटे तो सोना एक शरीर को चाहिए चाहिए, आप साड़े तीन गंटे ही सोते हैं, जो जितने मेरे साथी है, मेरे जानने वाल लोग है यह हमारे जो अब सरकार में आया हूं तो दॉक्टर भी रहते हैं उन सब का मेरे से यह की आग्रा रहता है कि मेरी नियन में बढ़ाऊं कि राष्टती उबामा जब मुझे मिले तो वो भी सबसे पहले मेरे से इसी के मुझे गए तुरे मुझे जी क्यों अच्छे दो कि यह तेरा नशा है काँ का तुम करते रहोगे लेकिन तुम अपना नुक्षान कर रह रहा है अँ जब ही मिलते हैं कि तुम मेरी बात मानते हो ने मनत निद बढ़ाई गनी बढ़ाई अब तता नहीं मेरा इक बाड़ी साफ हो गया है तो अब आपको नीद आती और साड़ मेरा कुछ नहीं, आँख खुलती है, फिक्षन अब सेकंड मेरा पहल जमीन पे होता है, बहुत जाता हूँ, अब यह हो सकता है वो मेरी जो 18-22 साल के कालखंड में, जिस जिन्दगी को मैं जी रहा था, उस में से शाहिद यह डवल्ट हुआ है, अब वो मेरा मेरे मेरे शरीर क वही सा बन गया है, लेकिन मैं जैसे आपने का रिटार होले के बाद क्या करोगे, पहला काम, मैं निंद कैसे बढ़ा हूँ, इस पर सोचूंगा, कहां बटो यहां, आज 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 आपके सारा कावित पढ़े हैं, तो आपको कभी, मैं यह जाना चाहूंगा, वैसे कई लोग जानना चाहेंगे कि नरिंदर मुदी जी को जब जुकाम लगता है तो वो क्या लेते हैं, आप हैरान होंगे, मैं बहुत ही, फिर वही कहूंगा, मैं ऐसी कठीन जिनी की जी करके आया हूँ, तो डॉक्तर क्या होता है, यह महंगी दवाईयां क्या होती है, तो डॉक् जढ़ जढ़ते हैं, तो पैर तो डर करते ही हैं, तो यह कितनी आदि हो लिगिन उंकशाइयों उपर जाते हो तो अब जो अक्यला इंसान है, वह क्या करे ला हूँ भाली को तो उन्हा इसको तो कुछ निग प्रश्वा कर आसकता है, मेरे कारता था था यू जो असाम का गंशा होता है यह नहीं पाद रहता था ऐसा इस अगा इसको एसे पहर पर बात देता था पूरा अब बीच में एक छोटी लखड़ी को टोड़ करके पैट से लगा जयता था इसको मैं करू करता था तो प्रेसर आता था ऐसा पूरे बाड़ी को मैं अपना मसाज खुद ऐसा तरीका रखता था मैं तो ऐसी चीजे में एवोल करता था अपने जिये मैं बहुत साल पहले काईला से आत्रा पे गया था पैदल टोटल यात्रा करीब थाजन किलोमेटर का था था पैदल गया कुछ और भी लोग थे बड़ सब लेकर के आये हुए थे मेरे पाद तो को था मेरे पाद केस्टर ओल था और वो भी रो सिधा वो गहनी से निकाला हूँ तो उसकी मैल भी बहुत खराब होती है तो मैं उसी को लगाता था अब ये लोग आज में छठे दीन मूह नहीं दो सकते रिकिए उनकी चंबडी जह आधकर कुछ नहीं केस्टर लगाता हुए तो रात को हम जब पहार चड़कर करकर रातनी मुकाम होता था ता अ मेरे पास बहुता है हर और फो एक भूंद केस्टर युब बहुता है जू काम होता थे तो मैं गरम पानी पूरा समे क्लीता घरम पानी पुराप्ती अच्छ ज मैंने एकदम से सिवय पानी कुछने एक दो दिन 24 गंटे एटारीज गंटे ज्यादा नहीं करना पर तीसरा इस सर्सों का तेल होता है उसको थोड़ा गरम करके थोड़ा गरम करके रात को दो तीन बुंत डाल देता है जलन बहुत होती है लेकिन यह मेरे दो दिन में क्लीर कर प्रेमaltet डाल जिने के आदात है मैं कुछ चीजे करता हूं वновlement गठावों पूछना चाहूंगा अपसे मैं एक मैंने चीज़ फॉलो की है जिसको कहते हैं कि साथ बारा पान्च इंटो चालीस मैं ब्रेकफर्स्त कर लेता ओ, भारा बजे मैं अपनागा ठालीस बार गारलेता dokład ka carry है और और अर्रे सफरियो इंटो स्वेन्ट यनि कि जैब भी एक गस्ता खाताउा से चालीस बार च्बा ए Department तो यह मैंने अपने शास्त्रों में पड़ा है कई लोगों से बात किया तो आप इससे सहमत हैं बिलकुर सही रास्ता आप ने चुना हुआ है हमारे देश में मुलादत यही है यह बेस्टन जो बड़ आया उसने फिर दिरे दिरे इसमें यह बड़ाव किया कि लोग वरना हमारा किसान आज भी गाउ में सुर्यास्त के पहले खाना खालेता है और दिन में भी आपने देखा होगा किसान सुबे एक प्रकारते वो पिसको आप नास्ता कहतें लेकिन अक्शली उसका वो लंच जयासा ही होता है तो काफी मातरा में बड़े बड़े रोटियोल और सब्जी और चत्मी कुछ लेकर के थेच चलाज दो दीन में थोड़ा सा लेकर के उसकी पत्नी सर के रख कर जाते है वो पुरा भोज़ा नहीं होता है थोड़ा होता है आज भी हमारे देश में परमपर है भी आपका एक फ कि यह जो है यह जो आपकी जो शेविंग और यह सब क्या यह मतलब फैशन जो है यह आपने खुद ने किया है यह आपने किसी को आपने बहुत अच्छा सवाल पूशा जैसे मैं बहुत श्टीप हूं बुसा करता हूं यह जो एक छबी बनाई गई है यह जैसे दूसरी कपनों की दुनिया को लेकर को बनाई गई है दरसल क्या है मैं छोटी बैग मेरी जिन गी थी और मैं ट्राविलिंगी करता लेता था तो मैं देखता था कि एक तो मैं कपड़े खुद धोता था कि मैं थापने खुद दोया हुआ हुआ कभी मैं लेक अपड़े तो फिर मैं ने किसी सोचा कि लंबी बाहें रखता हुआ तो मुझे इतना जादा दोना पड़ता है दूसरा मेरे बैग में वह जगा जादा लेता है तो मैं ने खुद नहीं काड़ दिया था अच्छा वह कि इब सही है कि मैं धंग से रहना ये मेरी प्रकूरती थी शाद एक कारण ये भी था कि गरीबी के कारण कभी-कभी इंफियर्टी फिर होती थी लोगों के बीच पे तो उसको ऊवर्कम करने के लिए शाइद साइकोलोजी पढ़ी होगी बच्पन में ऐसा मुझे रखता है कि मैं क्या करता था अब हमारे घर में वो प्रेश करने के लिए कुछ था नहीं तो मैं ये बरतन का जो लोटा रहता है उसमें कोईला भर देता था गर्म कोईला और उसी से कपरों को प्रेश करता था और पहंके जाता था लिए जूते नहीं थे तो मेरे एक मामा एक दिना तो पता नहीं उनका मन कर गया तो उन्हों मेरे लिए जूते ला दिये, तो एक एनवास के सफेज जूते हैं नहीं हाँ छोटे से बसाज उसमें तो आट-दस रुपन मिलते होंगे, वो ले आए, तो मैंने थे थे थोड़े दिन में तो गंदे होना शुरू होगे, मैं क्या कर जाता था, क्लास्रूम में सब बच्ची चले जाते थे, मैं रुका लहता था, और टीचर जो ब्लैकबड पर लिखता है तो बाद में जो छोटा चॉक्स्टिक का टुकड़ा रह जाता है, वो ऐसे फैंक देता है, तो मैं उसको इखटा करता था, वो चॉक्स्टिक के टुक मिला हूँ, आप घड़ी जो है, वो अभी तो आपने सही पहनी है, लेकिन घड़ी आप ज्यादा करके ऐसे पहनते हो, गड़ी मैं सही पहनता हूँ, क्योंकि मुझे मिटिंगों में बैठता है पड़ता है, तो मैं नहीं चाहता हूँ कि उसी को पता चले, कि मैं ऐसे उसको इंसल्ट फिर दोता है, तो मैं उसके सम्मान के लिए हमेशा रहता हूँ, ऐसे चोरी छुपे से गड़ी देखता हूँ, आप कोई बैठ रहा है बात कर रहा है और गड़ी देखते हैं, तो मतलब कि उसको इसको इसारा करो, भी बहुत हो गए जाओ, तो आप ऐसे पहनते हो, मैं देखा था कही बात करते हैं, तो आप खुद देखते हो, ट्विटर या इंस्टरग्राम या सारी चीज़े आप देखते हो सर्म, मैं जुरूर देखता हूँ, और एक प्रकार से, उससे मुझे बहुत प्रकार की जानकारिया मिलती हैं, जुरूर देखता हू और मैं आपका भी ट्विटर देखता हूँ और ट्विंकल खना जी का भी ट्विटर देखता हूँ, और कभी-कभी तो मुझे लगता है, कि वो जो मेरे पर गुसा निकालती है, ट्विटर पे, तो उसके एकारण आपके परिवारिक जीमन में बड़ी शान्ती रहती होगी, पूरा गुसा मेरे पर निकल जाता होगा, इसलिए आपको बड़ा आराब रहते हैं, सुकुन वेलता होगा, तो वे आपके लिए इस प्रकार से काव आया हूँ, कास करके ट्विंकल जी के लिए, और शायद ट्विंकल जी को पता नहीं होगा, उनके नाना, चुनी भाई, उन से में मिला था, बहुत पहले, और कारण क्या था, यह बड़ा इंटरेस्ट नहीं है, गुजरात में एक बहुत बड़ा आकाल पड़ा था, तो हम लोग उसरों को सामाजी काम करते थे, उसमें हम लोगों को यह बटर मिलके केंदर चलाते थे, छास पिले के गलमी बड़ मिठाई के बहुत बड़े वापारी थे, नाम तो मैं भूल गया, बून को लाए थे, और उन्हें डोनेशन भी दिया था, और हमने ऐसे चाज केंदर चालू किये थे, बटर मेलके, बहुत बड़ी मात्रा में, जैसे पानी की परब रहती है, बेजी चाज की परब रहती थी और हर गरीब व्यक्तिव हो, तो उस समय मैं उस सेवा के काम में लगा था, और उस समय उनके नाना जी वहाँ आए थे, तो उस समय मेरी उनसे मुलागार हुई थी, काफी बाते हुई थी उनसे के था, तो मेरा उत्रकार से उनसे परिचर रहा है, तो आप मतलब खुद भी प आप मेम आते हैं, तो वो मेम देखे आपको हसी आती है, यह आपने कहा है गुसा तो आता नहीं जादा करके लेकिन वो जो मेम आप देखते हो, तो आपको कैसा लगता है, जयसे, तेखो मैं कुछ चार पांच मेम लेकर आया हूँ, यह देखिए, यह लिखा है, इस टी सेलर केन गिव नेशन यूनिटी, एक्वालिटी, सेफ्टी, प्रॉस्परिटी, तो ये एक है, इसमें लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है, चटनी के बिना दोकला है बेकार, अब की बार मोधी सरकार, ये देखिए हमारे, मेरे ही सारे फ्रिटनिटी के लोग आय थे आपसे मि अगले दिन आपको इतना असर पड़ा, सीजा मोटर साइकल लिया, आपने निकल पड़े, तो ये मीम देखके आपको कैसा लगता है, मैं उसमें मोधी को कम देखता हूँ, क्रेटिविटी को ज्यादा देखता हूँ, तो मुझे उस क्रेटिविटी के परती है, और मेरा गो अगले सोच लेकिते हैं, तो मैं आपको बता हूँ, आप और मैं भी बात कर रहे हैं, जबार हमारा इस विडिया का ये सबसे बड़ा बेनेफिट मुझे ये है, कि मुझे कामन मेन की जो सैंस है, उसकी जो क्रेटिविटी है, उसका अनलीसिस है, ये समझने में बड़ा बना क्या होता है, कि बनी बनाई लोगों के जो परोसी हुई चीज होती थी, फाइव स्टार फूर जैसा होता था, ये ये के पकार से फुट्पातपर का जो चने चबेने और पकोड़ा होता है, वैजा सोचल मेडिया का मट्रिल होता है, फिनिश नहीं होता लेकिन उसमें से अगर आएगा तो इसके ओपर भी बड़े मीम्स बनेंगे, तो आप तो खरते हैं, मुझे मेरे ले पहली बार होगा, ये मतलब कुछ लोग होता है, इंटेंशन से आपको चुभेशले करते हैं, जानबुच करके, उस समय अपने आपको संतुलित रखने से उसके सारे कर देते हैं, अगर आप उसको रियक करते हैं, रिस्पॉंड करते हैं, उसको मझा आ जाता है, लेकिन देखा है छोड़ दिया, तो उसकी नेंद घरा तो मैंने इतनी महनत की, इतना मोधी जी के माल नौच ले वाली चीज की, मोधी के कोई होई ने रा है तो वो परशार हो अए पिर वो ऑफना बंद भी कर देता है ठोड़े देर गात तो इवी बात सही है, यह तो सी अपसे बात करके मुझे भहुत बहुत मज़ा आता है, आप से मैं दो थीन बार पहले भी मिल चुका हूं और आज मुझे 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 ला है आपसे बात चीत करने का बहुत तुर डवलिए पर्सन जिसने जिन्दगी में सब कुछ अपाया है और खोया भी है और सैप्रफाइस आपकी जिन्दगी के में यह मेरा अनल्सिस है जो मैं इसे भी बात करे विश्स्टीज अपने भी बहुत सैप्रफाइसे है मुझे यह मुखा मिला है आपसे बातचीत करने का क्या आप मन्तली आपकी जो सैलरी में से कुछ आप अपनी माता जी को भेचते हैं अज़ आपकी जब मिले जाओंगा सबारूपया वो पक्का मेरे हाथ में देती है आज बी आपकी अपरिशा नहीं करते हैं को जरुवत पर नहीं है दूसरा शाइद मैं ऐसा मुख्यमंत्री भी रहा और एक अज़ा प्रदाम भी रहाओं मेरे परिवार कोई खर्चा सरकार को नहीं है वन्या बाकियों को परिवार का मेडिकल हेल्प मिलता है सब मेरे परिवार कुछ लेता नहीं कुछ नहीं कि अ मैरे प्रति लगाव नहीं ऐसा नहीं है लेकिन जीवन ही ऐसा बन गहा है कि मैंने अपने आप परिवार प्रादेश को अपना परिवार बना लिया है इसी मैं लगा रहता हूं यही काम करता रहता हूं मैं यह जानना चाहूंगा कि आपको मैं बच्पन में ऐसा कौन सा खेल था भी जोब खेलते थे मैं बच्पन में संकी शाखाओं में जाता था अच्छा शाखाओं में बड़े अच्छे वज्जानिक खेल होते हैं बड़े वज्जानिक जिसमें टीम स्पिरिट आयें जिसमें जैसे एक खेल होता है कि सब सरकल में बैठते हैं फिर जो हमारा लीडर होता है वो पूस्ता है आपकी राइट साइट पर जो बैठा है उसकी एक क्वालिटी बता अब है तो खेल लेकिन आपको उसके कान कॉंशेंस ले जाता है आप दूसरे के गुणों को देखना च असलिए मुझे बच्पन में संग की शाखाओं में खेलों के द्वारा तीम स्पिरिट क्या होती है रिस्पॉंसिबिलिटी शेयर करना क्या होता है यह खेल है संग में बढ़ पढ़िया खेल है परंपरागत खेलें कोई संग वालों ने ढूंड़े ऐसा मैं नहीं कह रहा दूसरा मैं योगा से ज्यादा जूड़ गया फिजिकल एक्टिविटी के रूप में कहें तो लेकिन मैं इंडिविजल खेम के बजाए गुरूप वाले खेल को हमेशा पसंद करता रहा है क्योंकि वो एक प्रकार से आपके व्यक्तित्व को अलग से डेवलप परते है जो तो जिन्द की जीने के लिए गुरूप वाले गेम्स खेलने चाहिए अडिविजल कितना ही हम बढ़े चल जाये लेकिन गुरूप वाले खेलना चाहिए यह मेरा मत रहता है अब ज़ी आपने कभी गुलिरंडा खिला बेलकूल खिलता था हमारे हाँ गाउ में जहलते थे लेकिन जादा तर मैं तेहर निक लिए चला जाता था मुझे पानी पसंथा था तो परिवार के सारे कप्ड़े मेहत होता था तो तालाब में ही पानी था तालाब में चल जाते थ तो मैं बहुत घंटों तक स्विमिंग कर लेता था, मेरे शरीव के जो अगर मुल्हूत कहें के बड़ी बड़ीड़ोपमें जुको कहें, वो है वो शाधी स्विमिंग से हुआ है, वो गाउवाला स्विमिंग, जो में गाउं में तालाब में, नियर हो गए, तलाब हो गए, मैं अभी याद है आपका मैंने एक United Nation में एक पहली जो speech देखी ती आपकी, I think 2014 में दी ती है मैं प्रदान मंत्री बना और सितंबर में गया था सब्टेंबर में गए थे तो आपने जब आपने इतने सारे speeches दिये हैं तो वो आपका पहला speech था जो वर्ल्वाइड पूरी दुनिया तो वयू नवस क्या मेरे प्रदान मंत्री नेरंद मोदी जी नवस थे उस दिन मेरा प्रब्लेम ओवर कांफरेंस था है अच्छा उल्टा था और हुआ क्या कि मैंने मन में सोचा था कि मेरा फ्रेमवर्क रहेगा बोलने का जब जहाज महां से जा रहा था हमारे आपसवरों हुआ है तो हमारी फॉरेंड मिस्टर सुष्मा जी उनकी मीटिंग यह जादा होती थी तो उनको पहले जाना पड़ता है तो पहले गई थी तो पहुंचने के बाद ही मेरा वह दूसरे दिन कारकम था तो मेरा नेचर है मैं होटल से उतरता हूं तो पहले मीटिंग की कर लेत अधान जिए बड़ा आगरेन नहीं को बुछाथ अचाप्सर लोग बोलनी पाते दे मुझे मुझे में बीजे कहा भी नहीं था जो लो आप भाशन नहीं करना चाहिए लिखी स्पीशना चाहिए कि अपिशी को लिखने के लिए कहा है ना मैने लिखा है तो हप जगा वैसे करता हूं घर काफी दिन आधा हंदा तक बहस होती रही है लेकिन उना ने बिलकुल पकड़ करका नहीं साब इसमें आपके नहीं चलेगी आपको मानना पड़ेगा तो मैं आप क्या करेंगे तो मैं मैं अपना बता देता हूं मुझे क्या बोलना है तो मैंने वहीं पर उद्दमाई मैंने कि इसके आधाय पर आप बना दीजिए फिर वह स्पीच तयार अब मुझे स्पीच प्रॉब्लम नहीं था पढ़ना यह प्रॉब्लम था मतलब पढ़ना यानि कि एने पढ़कर के बो अच्छी पढ़ रहा हूं मैं अपने देखा हो गए मेरी हाथ में कागज है तो यह सबसे पहले मुझे नेपाल करदानम नेतरी बने कबा तो हाँ भी मैं एक्स तेम्प बोल दिया था और वह भाषन आज वी मशूर है अज भी मश्वर है नेपाल में पहला भाशन था थो ए मेरे लिए फिर वो इस प्रकार की जो मीटिंगे होती है उसमें बहुत आवश्यक हो गया बात में मुझे भी ध्यान मैं कि यह देश का मसला होता है को इदद और शब्द न चला जाए तो फिर खार मैंने मुझे उस डिसिप्लिन को फॉलो करना चीए लेकि मेरे पहले पासर का मेरा रूपा भी यह है फिल्में देखते हैं अब ही नहीं देख पाता हूं लास्ट फिल्म कौन सी लेकिन मेरे गाव में एक थिएटर था और मेरा एक दोस्त था दसरत करके उसके पिताजी थिएटर के बाद स्विंग चना बेचते थे और हम गाव वाले उनको लक्ष्मर अगर थिएटर में दर्शक कम है और जगा बची है तो फिर वो थिएटर के बारी बैठते थे दो माली को कह देते जरा इन बच्चों को बिठा दो ना तो फिर वो मुफत में हमको थिएटर में जाने का मोखा बिल जाता था वो लक्ष्मर बीजो शिंग चना बीचते थे उ हम दोनों जाके बैठके मूवी देखते थे तो बच्पन में मूवी देखने का यही एक हमारा तरीका था बाद में जिनगी ऐसी बन गई है तो को मुका नहीं मिलता लेकिन शाइद एक अभिताब बच्चन जी आय थे जब मैं सीम था उनका बड़ा आगर था एक पापा फि देखने चला गया तो ऐसा कुछ हुआ है लेकिन वह भी ज्यादा यह पिल्कुल नहीं कर पाया अब आपने एक फिल्म बनाई थी आपको बने अलका सा कुछ बताया भी था पहले कि तॉयलेट एक प्रेम का था फिल्म बनाई थी और मैंने वह खुद देख नहीं पाया लेक को बहुत कहा कि देखो भाई सामाजिक जीवन पर कैसे फिल्म में चल सकती और बन सकती हैं वो कमर्शल हिसाब से मैंने पूरे बनाया थे बलके गाने वाने वगएरा यह मा पिता सब कुछ उसमें रखा हुआ था और अश्यल मेसेजिंग था अच्छा था तो लेकिन खेर मै तो मैंने रियल लाइफ में किया थे लेकिन आपने रियल लाइफ में करीबन नौ करोड से भी ज्यादा टॉयलेट्स बनाया है तो यह तो मतलब यह ऐसा कैसा होगे जैसे कि आपने जैसे ही आप प्राइम मिनिस्टर बने तो सबसे पहले आपने सवच्छा था के ओपर बात रखा हुआ है सवच्छता पर रखा हुआ सवच्छता आपके लिए बहुत माइने रख लिए मेरे जीवन में मैंने गांदी जी उगरे जो पड़ा है और कुल मिला कर मैं देखता हूं कि हमारे देश में हैं विमारी गरीबीन सब की चीजों के साथ हेल्थ बड़ा सबसे ब सब्सकारों के कारण घर में आओ तो पैर दो करके आओ भाद धो मंदिर में जाते हो तो नहां करके जाओ सब बहुत सिखाये जाता है और भारत जैसा देश दुनिया में अगर इतना बड़ा दुनिया को देने के लिए टूलिजम डेवलप नहीं हो रहा है एक कारण है अब आज के लिए सोभान ही देता है तो मेरे मन में एक बड़ी चीड है मैंने सोचा इसको एक जनांदूलन बना देना चाहिए और देश को घरव होना चाहिए हम लोगों को घरवना चाहिए कि हमारे देशवास ने इस कारकाव को अपना बना लिया और ये नौ करोग टॉल करने बाला जी देशने चीज को उठा ली आप अज प्राम मिनिस्टर आप कभी चिल एकदम अराम करते हैं मतलब कुछ अराम से बैठी यू बैठें गार्डन में सोच रहे हैं बत ऐसे कुछ नहीं चिला उट के लिए मेरी एक आदत है मुझे आप कर नहीं पाता हूं लेकि चाई पीने की आदत है बिना शक्कर आप चिनी में लेता नहीं मुझे को प्रॉब्लम नहीं है लेकि आदत नहीं लेता हूं दूसरा मुझे शाम को छे बजे दिन में किसी के साथ कटसी के लिए बैठ गया थोड़ा ले लिए दो गूपता अलग बाद है चाई की आदत नह है मेरी बॉड़ी रिक्वायर कर रही है लेकिन वह मुझे तब मजाता है मैं च्छत के नीचे नहीं हूं सीधा आसमान से मेरा संपर खोना चाहिए खूले में बैठा हूं अक्यला बैठा हूं और वहां आराम से चाहे पीता हूं यह मुझे बहुत पसंद आता है और वो अशरी की काम है दूसरा एक चीज मेंने बहुत की थी और जो जैसे आपने का रिटार्यर्मेंट के बाद क्या करोगे दूस काम को ज्याजा करूंगा पहले मैं रेगुलर करता था मैं कभी दिवाली नहीं माना पता था जी मैं दिवाली में चार पाट दिन कहीं चड़ा जा और मैं पहले रिसर्च करके रखता था कहीं जंगलों में कोई जहां इंसान नहों लेकिन पीने के लिए शुद्ध पानी अवेलेबल हो ऐसी जगा ढूंगता और वहां जाके मैं रहता था कभी पैड के नीचे क्या कोई भी खंड हर कोई मिल गया तो उसमें पढ़ा रहता किताब भी नहीं कुछ नहीं और पांच दिन मैं ऐसे ही अक्यला रहता था प्रकृति को देखना एक प्रकारद मेरा वो कारकम का नाम था मैं मुझसे मिलने जाता हूं मैं मुझसे मिलने जाता हूं ऐसा है मेरा वो मेरी जीनगी में भहत बड़ी ताकत देने वाली चाहिए तो आशे हों अब नहीं कर पाता हूं अब तेकर स्पीजी बगेर इसा कबर हो गया है जीनगी यह बालग हो जाती है लेकिन बहुत सालों तक मशा है और मैं उससे बहु आपके और मेरे में कॉमन यही है कि आप चाय बेच्टे थे और मैं जी बेटर था, दोनों के आप और मेरे में यही है कि नुदुन के कोई गौडफादर नहीं थे, हम अपनी जिंदगी अपने टर्म्स और कंडिशन पे बनाई हैं, यह रहा है वस्तु जब में चाय बेचता अजिए बहुत कुछ स्वभाव को समता था, बिनाकरण जो चाय पीने वाला है गुसा करता था, दार देता था, तेन चीज़ों को सिखने में बहुत कामाया, लिए एक चीज में में बहुत मज़ेदार है, बरी जिन की किया, मैं जब लोगों हिंदी में बात करता हूं, तो मुझे बहुत सर्प्राइज करते हैं, मुझे हमारे सिकंदर बक्त साथ थे, बीजेपी के लीडर, वो मुझे हमेशा कहा, रहे अर्यार मोधी, तु इसनी बड़ी हिंदी कैसे बोल लेता है, तु तो तो बुले गुज्जु है, तेरा मुरार जी, वो दोस्ताना है, बहुत ब लेकिन य renowned लेता है जो माल भूती है वो जादर और मुंबई मैं जो भैसोगा तबेले रहते हैं, उसके जो दूद बेचने वाले लोग है, वह क्यशा Victor by जेगेते हैंगे तब तक मुंबई में रखते है, बाद गाहों में आकर छोड़ देते हैं, वो बैसों को लाना ले ज एक वेक्ति आएगा तो तीन चार दिन देहना पड़ता था हम उनको उनको चाय चेही हम चाय देते थे उन से बाते करते हैं मैं हिंदी सिख गया है अच्छा अच्छा फिर वो क्या करते हैं अपना मुजिक की कुछ चीज लिया ते तो शाम को वो चोपाई आपाई अपना भा आप कभी कोई हिंदी गाना गुंगुना आते हो अखेले हैं गुन तो नहीं होता है लेकिन मैं जब चाहता हो मेरे मन पर जो कुछ गीध है जोती कलस्चल के या यह पवन वेक से उड़ने वाले गोड़े ऐसे जो गीत थे बहुत पुराने तो बहुत अच्छे लगते थे और देश की लिए काम आएगा कुछ बात नहीं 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 लेकिन मुझे अच्छा ही लगा कि यह चुनावी आपा धापी तू-तू-ँमे के बीच यह बहुत पर होता है तो जो आप पूरते हैं कैसे रिलेक्स होते हो यह भी तरीका है रिलेक्स होने का बटो लीप